हर्याना की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना नियूज कित कुने तीती परकेसान मना रहे सद भागना दिवस धासा बॉर्डर पर केसानों के समर्थं में उतरे לוग किसानों को समर्थं देने पहुंचें कई वापों के प्रतीनी भी तीक्री बॉर्डर पर किसान कर रहे है अर्ध नक्न प्रदर्शन ते शिकानों के खलाफ आंदोलन जारी यह बड़ी खबर पहुंचा रहे है यूपी हर्याना से किसानों का दिल्ली कूच जारी है हमारे समवादाता राजा पाठेल जोड़ गए है जारा जानकारी के साथ गाजिपूर बॉर्डर से क्या आप डिठाई है इन से जानते है राजा क्या देख रहे हैं आप कैसी चहल कदमी है जिवरकुब देखे है नामीका जिस तरीके से बात करें पिछली 24 घंटे में यहाँपर जो किसानों की संक्या है वो साथ तोर पर ददेश से किसानों की बात करें लगातार कहीं ने कहीं दिली कूच कर रहे हैं दिली पहुंच रहें आपको दिखाना चाहूंगा कि तमाम जो किसान हैं यहां पर डटे में लगातार सरकार के खिलाफ नारेवाजी कर रहें यह देखिए जन समू आप जिस तरीके से पिछले 24 गंटे में जिस तरीके से जो किसानों की संक्या है उन्हें साफ तोर पर यहां पर इजाफ़ा देखन आज जाएगा आज देख भी रहे हैं कि हर बोड़क पर हर जिले से हर प्रदेश से आदमी यहां आना शुरू हो गया है इन्हें यह तिनों काल कानू वापस लेना पड़ेंगी और सरकार की यह मंसा थी कि सरकार 26 जनवरी को जो मचवाना चाहिती थी वो सरकार की ही प्लानि सब्सक्रा इतनी खराब है इतनी अबुदी मोदी नहीं है तो मोदी के तरी करहाने सब्सक्राइब कि उसकी फोटो तो ये सारी मीडिया में सारे देश को अपता चल गया है कि ये वाजबा की सोची समझी चाल थी और ये वाजबा जितनी चालने चलेगी किसानों के लिए उतना ही आंदोलन ये उपर बढ़ेगा नीचे नहीं जाएगा जो यहां पर इनों ने किया है 28 तारी को इसका भी पूर बाजबा के कुछ गुंडों ने आकर के और किसानों के साथ छिड़कानी की है और जो इस तरीके से मारपीट और बलबा करना चाहा वो नहीं हो पाया कल सिंदु वाटर पर भी बलबा करने का प्रयास किया रस की गुंडों के साथ बाजबा के कुछ विदायक और सारी लोग लगे हुए हैं उसी सारे पर यह चाहते हैं किसान अंदोलान करें आज 66 दिन में एक भी मुंफली का ठेला वाला भी नहीं कह सकता है कि किसानोंने कोई गलबली की है कोई नुक्सान किया है जब ऐसी परसिती में छैसर दिन से किसान स्थंड में इसमें लेटा हुआ है तो यह किसान की ही अकात है कि किसान लिट सकता है इसको बदनाम करने में इन्होंने कोई कोई कोर कसन नहीं चोड़ी जितना इन्होंने इसको बदनाम किया है उतना ही किसान आंगे को बढ़ता रहा है और यह तो आंगे वाला आने वाला भविस्ट बताएगा कि जो इन्होंने किया है किसान के साथ वो पूरा-पूरा नुकसान उठाना पड़ेगा चाहे बाजापा कुछ भी कर ले और मौहारे अर्याना के अंदर हर गाओं में पंचेते वनी शुरू होगी थी जिस दिन राकेश्टिकेट्जी के साथ जो धकाशाई करने का प्रियास किया हा था पर शासन ने और बीजिप गु पहुंच गए थी यह आज जो बलिदान दिवसे गांदी जी का उसके उपर पूरे देश का किसान ने जो है ना अपना अंसन रखा हुआ है वो पांच मेंस के सतरा मिन तक अंसन रखेंगे और हम तो एक और बात करना चाहते कि जो बीजेपी की सब्सकंडे अपना रही है किसा पहुंची नहीं थी गेट खोल दिया गया जिस आदमी ने जंडा फराया दूसरे खंबे के ओपर वह आदमी पहले से वहां मौजूद था लेकिन हम यह मानते हैं कि लाल किला जो है वह हमारे मान समान का प्रतीक है लेकिन हम यह बताना चाहते हैं कि वह सरकार ने बीजेपी की जमीन बचाने का अंदोलन है और गरीब की रोटी बचाने का अंदोलन है इस देश के अंदर गरीब मजदूर और किसान यह दो यह सवर्ग है जो लाई किसान नीता राजेश लाठर हमारे साथ जुड गए है राजेश लाठर जी मैं बहुत स्वागत करती हूँ आपका लकतार किसान अब एक बार फिर से जुडने लगे हैं इस आंदोलन के सत आंदोलन एक बार फिर रफ़दार पकड़ चुका है सरकार से आप वारता की और वो क्या आपको गमारा होगा? इनको वापिस लिया जाए और MSP की गारंटी का कानून बनाके स्वामिनात अनायोग की रिपोर्ट को लगू किया जाए हमारी यही मांगे पहले दिन से और अगर आके सरकार वारता करते हैं तो उसमें भी हमारी यही मुख्ये शर्टे हैं बीजेपे से प्रदीप भतनागर भी हमारे साथ जुड़ गए राजेश लाटर जी ज़रा देखते हैं अगर उन्होंने आपको सुना होगा तो जवाब लेते हैं नहीं तो रियक्शन लेकर लोटरियों में प्रदीप जी आवाज बिल रही है आपको जी आदी बिल्कुल आज़ेश लाटर को सुना अपने जी मैंने बिल्कुल सुना जवाब दे और और मैंने आगे जो वक्ता बोलगे से उनको भी सुना मैंने किसाननेता बेचरे हैं इनको पता है कि 11 भार सी वारता हो चुछी और सरकार और वारता करने के निनकों तही आरे और पूरे स्वाबत पिलिए सरकार खड़ी है लगार यह जो हट वाला महल जो बना रखा है आप GALA कानून, तो बोलते हैं, मैं तो कहूंगा कि जो काले कानून बोला करें, तो काले कानून को तीरों को विस्तार से बताया भी करें, क्रम पुझी प्रती किसान हैं, जो भड़े वैपारी हैं, जो बहुत बड़े वैपार लेके अगर मैं गलत हूं तो राजेश जी करेक्ट कीजिएगा 18 से भी शायद जादा बिंदो पर सरकार सहमत हो गई कि ठीक है सुधार करेंगे संशोधन करेंगे अभी आप उसमें स्याह क्या है पूछी रहे हैं तो 11 वारताओं में क्या किया आप लोगों ने अभी नेता कौन आपके मंच पर आवाज उठाए राजे जी नहीं थब शानेंगा पहले खालिस्तान नि बोलते थे कभी पाकिस्तान नी बोलते हैं कभी देश स्कारब चन्र यह फिर विका-प्राइद्ज भी पाते दे का, का कॉर्स शुरू किया हुआ है सभी को नए ने तमगे बाटते रहते हैं हरोज और हमें इनसे तमगा लेने की जरूरत नहीं है हम किसान है यह हमें पता है सरकार को भी पता है सरकार शिरफ यह अलग तरह के प्रोगंडे अपना के इस आंदोलन को डिरेल करना चाहती है जो उस जिल लिया कब तक बैठे रहेंगे हैंनों ह Bett अवश्कियां जब तक यह कानुन वापीश नहीं होंगे तब तक बैठे रहेंँ लेंगे हमने पहले दिन से बोला था किसान को थैंड से गर्मी शे बारिज से किसी चीजिसे क्वा किसान को आज सड़क्तर बेह वैसे वह खेड अगर ठंड का मोसम है तो खेत में रात में बिजली आती है, वहां पानी चलाते हैं, गर्मी होती है, उसमें भी ऐसा ही होता है, मोसम का किसानों के उपर कोई फरग नहीं है, फरक तो सरकार के उपर है, जो नुमाइदे ये सोच रहे थे, कि किसान ठंड में उठके चला किसानों के नराज़ी से किसानों का जो छोटे किसान है, उनका नुक्सान हो रहा है, जिनको जबर्दस्ती ट्रॉलिया भरके जिनको लाया जाएगा, वो वापस नहीं चले जाएंगे, क्या, आपको क्या लगता है, किसान बुद्धी चीवी नहीं है बिल्कुल, बिल्कुल, देखें, एंदर सिंह टेके चौसरी माफी चाहूँगा, राज़ी चिकेट में जो आस्वों का खेल खेला, वो ठीक नहीं था, अगर उन सिपाहियों की बात करते, उनकी बात करते, उनकी बात करते जिनोंने लागी तंडे खाय, इतनी बुई तरा बिल्कुल, कानून को अपने हाथ में कोई भी ले, वो गलत है, एक सिकेट रुकी है, प्रदीव जी, कानून को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए, इस तरह के चीज़ें नहीं होने चाहिए, लेकिन सर आंदोलन का क्या, आपको बहतर पता है कि ये जितने किसान बैटे हैं, ये सभी नाराज है, इनकी नाराजगी का खामियाजा आपको आने वाले वक्त में भुगतना होगा तो भातियंता पार्टी नहीं करेगी चाहिए, सब्सक्रा का कोई नोब नहीं है, तो ये अंदोलन गलब चीज़ें, अपनी चीज़ उखानी चाहिए, और अपने मांगों को बैचना चाहिए, विरोद करना चाहिए, ये नहीं कि आप रोड़ पर इसके लंबे टाइ सबका साफ सबका विकात है, ये सबका में नहीं आते, गाज़ी पूर टीकरी सिंगु बार्डर वाले सबका में नहीं आते, तो फिर क्यों ये आप से नाराज है, आप इनको साथ लेकर चल पाने में कहीं फेल हो गय गया, अप मैं तो पूछ रही हूं, मैं कहनी रही मैं पूछ रही हूँ यह आप से अलग बैठे हैं आप से नाराज बैठे हैं आप इनको साथ लेकर चलने में सबका साथ आपका नारा है आप इनको साथ लेकर चलने में फेल हो गए मानेंगे अगर नहीं नहीं बिल्कुल फेल नहीं हुए नहीं सहमती इनकी नहीं बन पारी है माने मंत्री रजी सिंग तोबर जी ने कहीं बार वारता चली है मगार जब साथ यह पैनल छोटा नहीं हो क्यों सारे चौधरी है सब अपने वर्चत रखते हैं जिल्यों के अंदर इसलिए वारता नहीं पूरी हो पारे जिसलिए पैनल छोटा हो जाएगा किसान नेता जो ठोके एक छोटा पैनल बना लेंगे और जिसलिए सब का डिस्रें निस्कस निकल आएगा कहीं बीदेशा कार हर चीज के लिए त्यार बैके हर बाउस सार फोटा पैनल समझा दीजे प्लीज आहीं चोटा पैनल समझा दीजे घूडा क्या चाहते हैं चोटे इसलिए आज बनके किसान मोर्चे बनाके क्वें अगा से एक सिसम्य मैं बना सेके हुए नहीं किया वो हैमत इस जिसमें एक चेसा कि पना पना although is a कंवे एक सूप्रीम कूड बनारे हैं को अजोर रही रही ए सिन्हें कादून मैंचून प्रदी बतनागर जी कि छोटा पैनल आप बना लिजी अपने प्रति निदी मंडल के तौर पर महिलाएं बच्चे और बुजूर्गों को आप वापस में दीजी मैं बुजूर्ग बच्चे बैखे रहें जफ्सके मांगे खूरी नहीं होती मगा जो वारता होनी है वो इसमें लंबी टेबल पर नहीं हो टेबल को छोटी करने क्या मैं तो आविजन करना हूँ मैं बिल्कुल समझ गई राजेश लाठर के आप समझ रहे हैं कि पैनल छोटा होगा तो बात जल्दी होगी बात हमारी सिर्फ एक है उसमें चाहे एक आदमी जाएं चाहे पचास जाएं सभी यूनियन्स को इसलिए रखा गया है कि किसी में भी कल को गल्द फैमी ना पहले उसमें हमारी सिर्फ मांग ही दो हैं हमने तो ये बार-बार सरकार प्रस्ताव लाती है कि हम दो चीज़ें बदलने को त्यार हैं कभी कहते थे कि नहीं ये तो सारा ठीक है आज 15 पे आगे फिर 18 पे आगे हमारी तो सिर्फ एक ही मांग है पैनल छोटा बड़ा ये तो बर्गलाने की बत्ते हैं की हमारी सिर्फ एक बात करने में लंबा वक्त लगता है हम अल्रेडी बहुत लंबा वक्त काच चुके ठीक उन्हें आपकी चिंता है वो इसलिए कह रहे ह लेगा वैसे इस निकल ने बाद आप लोग बैठक करने के आप बैठक करते हे तो आप लोग एक मन बना कर एक छोटा पैनल भी बैठक में जा सकता है जो बैठक से जो चीजें लेकर आएगा वो बाहर आप लोग राईश्यमारी कर सकते हैं आप आपने लास्ट वाले प्रस्ताप को लेकर भी कहा था कि बैठक करके फैसला लेंगे तो ऐसे अगर छोटे पैनल की वज़े से वारता जल्दी निप्टेगी तो क्या बुरा है चोटे पैनल के वारता जल्दी कैसे निप्टेगी तो टेबल चोटा होगा तो बादेवी बाते भी तो जब्रेंट हो जाएंगी ना फिर इस आप के रहें एक किसान की भी है तो वो तो बात हम सरकार से पूछ सकते हैं कि इनको बड़े पैनल में क्या दिक्कत है फिर ऐसे तो यह खत्ब देख सभी मंचा सब्सक्राइब वो पर लिस्दुष्टत कुए है पुरा है तुर्ट गर्ड गति रोद पैदा करने का जनत कॉन है यह नहीं जानना है हम चाहते हैं कि किसानों को अराम मिले वो अपने घर खेतों में लोटे उनकी मांगो पर फोकस किया जाए सुवाइए बाइ, बाइ कहां तयार है सरकार ने तो पिछली बार जो मीटिंग हुई थी उसके बाद कह दिया था कि यह पूछा था कि वारता में आप सरकार को को यह की मेटम दे रहे हैं कि पिछले प्रस्ताव को लेकर मत आईएगा हां बिल्कुल हमारा क्लियर है सरकार को हमारा यही निवेदन है कि आप लोग इन कानूनों को वापिस ले लीजिए MSP की गारेंटी दे दीजिए हम अपने गर चले जाएंगे एक सवाल प्रदी बटनागर मैं आपसे पूछ रही हूँ आप लोग देड़ दो साल तक इसको होल्ड करने के लिए तयार हैं आप लोग सुप्रीम कोर्ट के कमेटी से इतर एक अलग कमेटी जिसमें किसान सरकार दोनों होंगे वो बनाने को तयार हैं आप लोग किसानों के अनुरूप उनके उनको जो पसंद आए जो उनके हित में है जो वो बताएं वो चीजे इसमें शुमार करने को भी तयार हैं इन कानूनों में सर जब इतना कुछ आप करने को तयार हैं तो फिर रद ही क्यों नहीं कर देते हैं या बना लीजिए सर अगर देश हित में नहीं तो फिर आप इतना करने को तयार है न सर आप इतने टाइम तक लंबे वक्त तक होल्ड करेंगे नई कमिटी बनेगी नई चीजे डाले जाएंगे पुरानी चीजों को तुदारा जाएगा इतना ताम जाम करेंगे तो रद करके नैसीरे से बना दीजिए क्या दिक्कत है आप ही के किसा नहीं अगर आप रद की जो बात करेंगे अगर वो पक्ष नहीं मान रहा है अगर अगला पक्ष नहीं मान रहा है किसानों की मौते हो रही है और चाहे जिस किसी ने भी किया हो 26 जन्वरी को जो हुआ वह बहुत दुरा हुआ उसके बाद भी हम लगातार टकराफ देख रहे हैं कहीं तो अंदोलन का छोड़ ढूंड और वो नहीं मौन रहे हैं आप जब और्ल करने को संशोधन करने को नई चीज according to your सब्सक्राइब कर दो साल कहा गया इस लिए तीसरा महीना शुरू हो गया इस आंदोलन का अभी तक वारता से मिलहाग तो कोई result निकला नहीं आगे क्या पिधि कानून को समाफ करने कारण बहुत से हैं इसन हैं यह पिन का पड़ कर कि व कानून कानून रद नहीं होगा चाहें जो होगा हाँ तो अब ऐसे दिध्रश्राइए priority आँ आगे Гश करा कर Eating का राजेशलाटर सरकार कहा रही है कि कानून रद नहीं होगा चाहे जो हो जाए बिल्कुल रद नहीं होगा ऐसे में आप लोग वारता का इंतजार भी कर रहे हैं तो क्यों कर कर रहे हैं क्या अंदोलन पर चुप बैटना ज़्यादा जरूरी नहीं हो जाता ऐसे में बोलिए वारता वारता तो जब भी सरकार हमें बुलाएगी हम वारता के लिए तैयार हैं लेकिन हमारी मांगे यही हैं हम जब भी जाते हैं मीटिंग्स में सरकार वहां जब मीटिंग होती है एक-क मुद्दे को उठाया जाता है सिर्फ एक यही पे पेच फसा है कि आप कानूर रद कर दीजिये वो कह रहे हम रद नहीं करेंगे उनसे भी मैंने बिल्कुल सीधा सवाल पूछ लिया कि जब होल्ड करेंगे सुधारेंगे नई चीज़े डालेंगे तो आप रद क्यों नहीं कर देते आप से भी मैं सीधा सवाल पूछ रही हूँ जब आपके हिसाब से चीज़े उसमें आ जाएंगी बदलाव हो जाएगा तो आपको क्या दिक्कत है देखिए जब सरकार ने करोना काल में ओर्डिनेंस के जड़िये इस कानून को लाए उससे पहले किसी की विचार भी मर्श ने किया कोई किसानों से पूछते कोई क्रीशी विशेशक्यों से पूछते किसके दबाव में है सरकार जो इन कानूनों को वापिस लेने ज़िए क्या नुशान हो जाएगा सरकार ना आपकी तो नाराजगी इसी लेती ना कि आपसे पूछ कर क्यों नी बनाया आपको बुला के क्यों नी बनाया तो अब नाराजगी का हर ढूंड़ी ना सर उस पर आप दोनों फोकस करें यहीं उम्मीद करती हूँ वरता हो जल समधान निकले बहुत शुक्रिया आप दोनों का वक्त देने के लिए और इस तमाम बाच्चूइद के लिए अच्छान के लिए